एल्विश को फटकार लगाना सलमान खान को पड़ रहा भारी। एपिसोड के खत्म होते ही ट्विटर पर ट्रेंड कर रही हैं भाईजान। BiggBossOTT2 fans को खासा पसंद आ रहा है, जहां कंटेस्टेंट की ड्रामेबाजी लोगों को एंटरटेन कर रही है, वहीं शो के कंटेस्टेंट के फैंस कई बार शो में उनके लव्ड वन के साथ हो रही बदसलूकी से चिढ़ रहे हैं। हाल ही में WeekendKaVaar हुआ तो होस्ट सलमान खान बेबाकी से कंटेस्टेंट को उनके रवैये के बारे में बताया और उनकी गलत चीजों के लिए उन्हें फटकार लगाई, जिस पर एल्विश के फैंस सलमान खान पर भड़क गए और उन्हें खरी खोटी सुनाने लगे। सातवें WeekendKaVaar में सलमान खान ने एल्विश और ध्रुव को उनके व्यवहार को लेकर फटकार लगाई। दरअसल हुआ यूं कि सबसे पहले सलमान खान ने बेबिका और मनीषा रानी के बीच हुई बहस के लिए बेबिका को फटकार लगाई, जिसके बाद सलमान खान ने एल्विश का रुख किया और उसकी अभद्र भाषाओं, शो में हिंसक और अपमानजनक शब्दों के इस्तेमाल पर गुस्सा जाहिर किया। सलमान खान ने एल्विश को फटकार लगाते हुए पूछा कि वो अपने फैंस की फौज पर इतना घमंड क्यों करते हैं, क्या वो उन्हें फॉलो करने के लिए पैसे देते हैं? जिसके बाद एल्विश ने जवाब दिया कि उनके फैंस उन्हें कुछ भी पैसे नहीं देते। जिसके बाद सलमान खान ने कहा कि अगर वो अपनी कीमत पाँच सौ रुपये भी रखेंगे तब देखते हैं कि आपके कितने फैंस होंगे। इसके बाद सलमान खान ने असली सेना भारतीय सेना है जो देश के लोगों की रक्षा करती है। सलमान खान ने आगे कहा कि वो अपनी मातृभाषा हरियाणवी को बदनाम ना करे। एल्विश को मोटिवेट करने के लिए सलमान खान ने उनकी मां से उनकी बात भी करवाई। मां को वीडियो कॉल पर देखते ही एल्विश टूट गए और फूट फूट कर रोने लगे। एल्विश की मां ने उन्हें समझाया और उन्हें अपना प्यार दिया। बाद में सलमान ने बताया कि उन्होंने उनके द्वारा बोले गए स्टेटमेंट को उनकी मां को नहीं दिखाया है, तो वह फिक्र ना करे। भाईजान के जाने के बाद एल्विश, अभिषेक और मनीषा ने बेबिका से माफी मांगी। एपिसोड खत्म होने से पहले सलमान खान ने एल्विश को सलाह दी कि वो अपने फैंस की उम्मीदों पर खरा उतरे और उन्हें अपने इस व्यवहार से निराश ना करे। इस एपिसोड के खत्म होने के बाद ही सलमान खान ट्विटर पर ट्रेंड करने लगे।
सलमान खान को एल्विश के फैंस का गुस्से का सामना करना पड़ रहा है। सलमान की ये बातें एल्विश के फॉलोअर्स को नागवार गुजरी हैं, जिसके बाद वो शो की रेटिंग कम करने की मांग कर रहे हैं। एक फैंस ने इस पर कमेंट किया कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया जिस तरह सलमान खान एल्विश को डीमोटिवेट करने के लिए उनकी मां को बीच में लाए। इस तरह तो सलमान को बेबिका के पापा को भी स्टेज पर लाना था। एक अन्य यूजर ने इस पर बिग बॉस को फेक बता दिया और लिखा, Bigg Boss two fake, Salman Khan fake. Elvish को फटकार लगाना सलमान खान को पड़ रहा भारी। एपिसोड के खत्म होते ही ट्विटर पर ट्रेंड कर रही हैं भाईजान। BiggBossOTT2 fans को खासा पसंद आ रहा है, जहां कंटेस्टेंट की ड्रामेबाजी लोगों को एंटरटेन कर रही है, वहीं शो के कंटेस्टेंट के फैंस कई बार शो में उनके लव्ड वन के साथ हो रही बदसलूकी से चिढ़ रहे हैं। हाल ही में WeekendKaVaar हुआ तो होस्ट सलमान खान बेबाकी से कंटेस्टेंट को उनके रवैये के बारे में बताया और उनकी गलत चीज़ों के लिए उन्हें फटकार लगाई, जिस पर एल्विश के फैंस सलमान खान पर भड़क गए और उन्हें खरी खोटी सुनाने लगे। सातवें WeekendKaVaar में सलमान खान ने एल्विश और ध्रुव को उनके व्यवहार को लेकर फटकार लगाई। दरअसल हुआ यूं कि सबसे पहले सलमान खान ने बेबिका और मनीषा रानी के बीच हुई बहस के लिए बेबिका को फटकार लगाई, जिसके बाद सलमान खान ने एल्विश का रुख किया और उसकी अभद्र भाषाओं, शो में हिंसक और अपमानजनक शब्दों के इस्तेमाल पर गुस्सा जाहिर किया। सलमान खान ने एल्विश को फटकार लगाते हुए पूछा कि वो अपने फैंस की फौज पर इतना घमंड क्यों करते हैं, क्या वो उन्हें फॉलो करने के लिए पैसे देते हैं? जिसके बाद एल्विश ने जवाब दिया कि उनके फैंस उन्हें कुछ भी पैसे नहीं देते। जिसके बाद सलमान खान ने कहा कि अगर वो अपनी कीमत पाँच सौ रुपये भी रखेंगे तब देखते हैं कि आपके कितने फैंस होंगे। इसके बाद सलमान खान ने असली सेना भारतीय सेना है जो देश के लोगों की रक्षा करती है। सलमान खान ने आगे कहा कि वो अपनी मातृभाषा हरियाणवी को बदनाम ना करे। एल्विश को मोटिवेट करने के लिए सलमान खान ने उनकी मां से उनकी बात भी करवाई। मां को वीडियो कॉल पर देखते ही एल्विश टूट गए और फूट फूट कर रोने लगे।
एल्विश की मां ने उन्हें समझाया और उन्हें अपना प्यार दिया। बाद में सलमान ने बताया कि उन्होंने उनके द्वारा बोले गए स्टेटमेंट को उनकी मां को नहीं दिखाया है, तो वह फिक्र ना करे। भाईजान के जाने के बाद एल्विश, अभिषेक और मनीषा ने बेबिका से माफी मांगी। एपिसोड खत्म होने से पहले सलमान खान ने एल्विश को सलाह दी कि वो अपने फैंस की उम्मीदों पर खरा उतरे और उन्हें अपने इस व्यवहार से निराश ना करे। इस एपिसोड के खत्म होने के बाद ही सलमान खान ट्विटर पर ट्रेंड करने लगे। सलमान खान को एल्विश के फैंस का गुस्से का सामना करना पड़ रहा है। सलमान की ये बातें एल्विश के फॉलोअर्स को नागवार गुजरी हैं, जिसके बाद वो शो की रेटिंग कम करने की मांग कर रहे हैं। एक फैंस ने इस पर कमेंट किया कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया जिस तरह सलमान खान एल्विश को डीमोटिवेट करने के लिए उनकी मां को बीच में लाए। इस तरह तो सलमान को बेबिका के पापा को भी स्टेज पर लाना था। एक अन्य यूजर ने इस पर बिग बॉस को फेक बता दिया और लिखा, Bigg Boss two fake, Salman Khan fake.